स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। आज श्रीमत् Swami Subodhananda Maharaj जी की पुण्य जन्मतिथि है। इस अवसर पर हम उनके जीवनी का पाठ करेंगे। सुबोधानंद जी महाराज का पूर्व आश्रम का नाम था सुबोध चंद्र घोष। इनके पिता का नाम था श्री कृष्णदास घोष और माता का नाम था श्रीमती नयनतारा देवी। इनका जन्म हुआ था 8 नवंबर अठारह सौ सतासठ को कलकत्ता में। बचपन से ही बहुत सरल थे, बालकवत व्यवहार करते थे, मुख पर मधुरता और तेजस्विता अभिव्यक्त होती थी। सन अठारह सौ चौरासी में वे श्री रामकृष्ण देव के संपर्क में आए और जब श्री रामकृष्ण देव से मिले तो श्री रामकृष्ण देव ने उन्हें अपने बिस्तर के साथ में बैठने के लिए कहा। तो इस पर सुबोध चंद्र घोष ने कहा कि वे पैदल चल कर के आए हैं और रास्ते में बहुत सारे लोगों को स्पर्श किया है और उनके बिस्तर पर बैठना उनके लिए अच्छा नहीं होगा। इस पर श्री रामकृष्ण देव सुबोध चंद्र घोष को कहते हैं कि तुम्हारे स्पर्श करने से कोई दोष नहीं होगा, तुम यहाँ के हो। यहाँ पर यह शब्द यहाँ का अर्थ है तुम उस ईश्वर के हो, यानी तुम श्री रामकृष्ण के हो। इस प्रकार श्री रामकृष्ण देव के साथ संपर्क में आने पर धीरे-धीरे वे उनके पास आने लगे और एक दिन श्री रामकृष्ण देव ने उनकी जीभ पर एक मंत्र लिख डाला और उन्हें ध्यान में बैठने के लिए कहा। जैसे ही वे ध्यान में बैठे उन्हें अनेक देवी देवताओं के दर्शन हुए और इस प्रकार श्री रामकृष्ण देव के संपर्क में आने पर उनके अंदर आध्यात्मिकता की ज्योत प्रज्वलित होने लगी। एक दिन श्री रामकृष्ण देव ने उनसे पूछा कि तुम्हारी मेरे बारे में क्या धारणा है। सुबोध चंद्र घोष कहते हैं, बिना कुछ समझे हुए मैं किसी की बातों पर विश्वास नहीं करता हूँ। जब तक मैं किसी भी चीज़ को समझ ना लूँ मैं विश्वास नहीं करूँगा। यह उनका एक बालकवत व्यवहार भी था, सरल व्यवहार भी था, निष्कपट और अभिमान रहित व्यवहार था। और आप सबको एक और बात जानकर यह हर्ष होगा कि उन्हें खोखा महाराज के नाम से भी जाना जाता था।
खोखा शब्द बंगाली में एक छोटे से बच्चे के लिए प्रयोग किया जाता है, इसलिए जितने भी श्री रामकृष्ण देव के शिष्य थे, सुबोध चंद्र घोष के जितने भी गुरु भाई थे, उन सब में वो सबसे छोटे थे, इसलिए प्रेम से सभी लोग सुबोध चंद्र घोष को खोखा कहते थे। तो खोखा शब्द का मतलब छोटा बच्चा, और प्रेम से उन्हें पुकारते थे। और वे भी श्री रामकृष्ण से एक बच्चे की तरह व्यवहार करते थे और निसंकोच, जैसे एक बच्चा अपनी माँ से कोई भी चीज़ मांगने की जिद करता है, उसी तरह से वह बालक के साथ बालक का व्यवहार करते थे, वृद्ध के साथ वृद्ध की तरह और युवक के साथ युवक की तरह व्यवहार करते थे। इस प्रकार जब उनसे पूछा गया श्री रामकृष्ण के द्वारा कि उनके बारे में धारणा क्या है, उनकी धारणा थी कि हर चीज़ को समझने के बाद ही मैं विश्वास करता हूँ। लेकिन कब वे आध्यात्मिकता में इतने इतने डूब गए उन्हें पता ही ना चला। बाद में वे कहते हैं कि भगवान श्री रामकृष्ण देव और माँ शारदा को हम नहीं समझ सकते हैं जब तक कि वे स्वयं हमको समझा ना दे। हम सामान्य जीवन में एक दूसरे को समझने का प्रयत्न करते हैं, लेकिन ईश्वरीय शक्ति को हम अपनी बुद्धि के द्वारा तब तक नहीं जान सकते हैं जब तक ईश्वर स्वयं हमको वह शक्ति ना दे, वह जानने की शक्ति ना दे। वे कहते थे कि ईश्वर ही, श्री रामकृष्ण देव ही हमारा सब कुछ है, अच्छा बुरा सब कुछ। इस प्रकार धीरे धीरे श्री रामकृष्ण देव के संपर्क में आने पर उनके ऊपर उनकी निर्भरता बढ़ गई। अब सब कुछ उन्होंने उनके हाथ में सौंप दिया। आध्यात्मिकता का जो परिसंचालन है उसकी बागडोर भी श्री रामकृष्ण के ऊपर सौंप दी। एक बार श्री रामकृष्ण देव ने सुबोध चंद्र घोष को कहा कि तुम ध्यान करो। इस पर सुबोध चंद्र ने कहा कि अगर मुझे ध्यान सीखना होता या करना होता तो किसी और से सीख जाता, आपके पास आने का क्या फ़ायदा है? अगर आपके पास आने आने पर भी मुझे ध्यान करना पड़े तो मेरा उसमें कोई फ़ायदा नहीं। इस पर श्री रामकृष्ण देव उनके भाव को समझ गए कि वे पूरे के पूरे मुझ पर निर्भर है। तो श्री रामकृष्ण देव ने उनसे कहा कि ठीक है, तुम वो सब मत करो, सिर्फ ईश्वर का नाम मनन स्मरण करते रहो। फिर भी एक बार श्री रामकृष्ण देव ने सुबोध चंद्र को कहा कि श्री रामकृष्ण कथा अमृत या वचना अमृत जिन्होंने लिखी है मास्टर महाशय, उनके पास जाने के लिए उन्होंने कहा कि वह एक अच्छे शिक्षाविद है और बहुत संस्कारित व्यक्तित्व है। इस पर सुबोध चंद्र घोष घोष फिर से कहते हैं कि वे मुझे क्या शिक्षा देंगे, वे तो खुद ही गृहस्थी में फंसे हुए हैं। लेकिन फिर भी श्री रामकृष्ण देव के आदेश का पालन करते हुए उनके पास जाने लगे और उनके प्रति उनके मन में श्रद्धा उत्पन्न हुई। ये तो था जब वो श्री रामकृष्ण देव के संपर्क में आए और किस प्रकार उनके ऊपर उनकी ईश्वर निर्भरता बढ़ने लगी। अब धीरे धीरे से वे उनकी सेवा में भी लग्न हो गए, सेवा में भी मग्न हो गए। एक बार अभी हमने थोड़ी देर पहले कहा कि उन्हें खोखा किस लिए कहते थे, क्योंकि वो बच्चे के समान सरल थे, निष्कपट थे, अभिमान रहित थे।
तो जिस तरह से एक बच्चा जो है उसे टॉफ़ियाँ अच्छी लगती है, चॉकलेट अच्छे लगते हैं, इन सब का आकर्षण उनके मन में होता है, उसी प्रकार इनका भी एक आकर्षण था। वो बहुत बड़ी विलासिता नहीं थी, उनको चाय बहुत पसंद थी, चाय के प्रति उनको आकर्षण था। तो एक बार श्री रामकृष्ण देव के को जब कंठ रोग हुआ था, गले का कैंसर हुआ था, तो उन्हें दर्द हो रहा था गले में। तो इस पर सुबोध चंद्र घोष श्री रामकृष्ण देव को कहते हैं कि आप जिस कमरे में रहते हैं उस कमरे में सीलन होती है, उस वजह से आपको गले में दर्द होता है, और मुझे भी जब गले में दर्द होता है तो मैं चाय पीता हूँ, चाय पी करके वो दर्द ठीक होता है। लेकिन उन्हें यह भान नहीं था कि ये कैंसर का दर्द है। तो इसलिए श्री रामकृष्ण देव को कहते हैं कि आप चाय पी लो, चाय पीने से आपका दर्द ठीक हो जाएगा। तो ये बालक बत जो निसंकोच होकर के वो अपनी बात निष्कपटता से बता देते थे। ये इनके जीवन में परिलक्षित होता है। इसके बाद श्री रामकृष्ण देव का देह अवसान हो जाता है, उनकी समाधि हो जाती है, तब वो एकांत अनुभव करते हैं। उनके अंदर वैराग्य पहले से था, उनका स्वाभाविक गुण था, लेकिन श्री रामकृष्ण देव के संपर्क में आने से नव वैराग्य का जागरण हुआ। लेकिन श्री रामकृष्ण देव का जब देह अवसान हुआ, उन्होंने समाधि ली, उसके बाद उन्होंने गृह त्याग कर दिया और काली माता के मंदिर में जा कर के माता से, माता को प्रणाम करते हुए वहाँ से चल पड़े। और इस पर उन्हें मूर्ति को देखकर ऐसे लगा जैसे माँ उनसे कह रही है, काली माता उनसे कहा, कह रही है कि तुम, तुम्हें भय कैसा, तुम चिंता क्यों करते हो, मैं तुम्हारे संग हूँ। इस प्रकार से वे घर बार छोड़ देते हैं और निकल पड़ते हैं आध्यात्मिकता के उस मार्ग पर। पहले जाते हैं ग्रैंड ट्रंक रोड से वाराणसी जाते हैं और वहाँ पर वाराणसी में माँ अन्न, माँ अन्नपूर्णा का दर्शन करके बाद में वापस वारानगर मठ लौटते हैं और वहाँ पर संन्यास लेते हैं। अब सुबोध चंद्र घोष का नाम हो जाता है स्वामी सुबोधानंद। और फिर वारानगर मठ के बाद में वे ब्रह्मानंद जी महाराज के साथ में फिर से तीर्थ भ्रमण जाते हैं। अब इस तीर्थ भ्रमण में क्या होता है, जब वो तपस्या करते हैं और तीर्थ भ्रमण करते हैं तो दो अद्भुत घटनाएं उनके साथ घटित होती है। पहली घटना होती है कि वे एक नदी को पार कर रहे होते हैं और जब उन्हें नदी पार करनी होती है उस समय पानी ज़्यादा नहीं था और उन्हें तैरना नहीं आता था और वह पानी इतना गहरा नहीं था, इसलिए वे भी दूसरों को देख करके चल पड़े पानी में तैरने के लिए। लेकिन जैसे वो तैरने लगे तो पानी का स्तर बढ़ गया, बाढ़ आ गई। तो उनके पीछे एक व्यक्ति तैर रहा था, उससे उन्होंने कहा कि अगर मैं डूब जाऊं तो मेरा समाचार मेरे गुरु भाइयों को पहुंचा देना।
और वहीं से डूबते डूबते वे कह रहे होते हैं कि श्री रामकृष्ण देव को आह्वान करते, ठाकुर मेरा अंतिम प्रणाम ले लो। उनको यह निश्चित था कि अब उनकी मृत्यु निश्चित हो गई है और इस तरह से वो डूब जाते हैं। लेकिन अगले दिन वो देखते हैं कि एक किनारे पर उन्होंने उनको किसी ने खींच रखा है और वहाँ पर पड़े रहते हैं। इस प्रकार से उनका जीवन जो है बच जाता है। यह उनके जीवन की एक अद्भुत घटना है। दूसरी घटना है, वो हरिद्वार में निवास कर रहे थे। उस समय उन्हें ज्वर हो गया था, बुखार हो गया था और इतने कमज़ोर हो गए थे, दुर्बल हो गए थे कि उनमें उठने की शक्ति भी नहीं रह गई थी। और जब वे पानी के लिए कमंडलू को छू रहे थे तो गिर पड़े। तब श्री रामकृष्ण देव से उन्होंने प्रार्थना की, मैं बहुत दुर्बल हो गया हूँ और उठ भी नहीं पा रहा हूँ, इतना कष्ट सहन कर रहा हूँ, कोई देखने वाला भी नहीं है। तो श्री रामकृष्ण देव उनको स्वप्न में दर्शन देते हैं, तुम चाहते क्या हो, आदमी चाहते हो या पैसे चाहते हो, रुपया चाहते हो? बाद में श्री रामकृष्ण देव से कहते हैं कि ये देह रहेगी तो इसमें रोग भी रहेगा, अतः मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस इतना कर दो जिससे कि मैं ईश्वर का नाम ना भूलूं, आपका नाम स्मरण करना ना भूलूं। अगले दिन क्या होता है, एक साधु, एक सन्यासी आकर के उनकी सेवा में लग जाता है और एक दूसरे सन्यासी को मनी ऑर्डर से पचास रुपये आते हैं और वह साधु भी उन पचास रुपये को उनकी सेवा में लगा देते हैं, उनके रोग को ठीक करने में लगा देते हैं। इस प्रकार श्री रामकृष्ण के संपर्क में आने के पहले और बाद में उन्हें कुछ अनुभूतियाँ हुई। इन दृष्टांतों से हमें पता चलता है और उनकी श्री रामकृष्ण के ऊपर जो निर्भरता है, ईश्वर निर्भरता, वो बढ़ गई। अब इसका अगला पड़ाव आता है स्वामी विवेकानंद के साथ, जो उनके गुरु भाई थे। जब स्वामी विवेकानंद अमेरिका से वापस आते हैं तो उनका लक्ष्य था, उद्देश्य था कि यहाँ पर आकर के नवयुग, नव मंत्र के द्वारा रामकृष्ण संघ को नए रूप में गढ़ा जाए। तो उसके लिए उन्होंने अपने जितने भी गुरु भाई थे उन सब गुरु भाइयों को व्याख्यान देने के लिए तैयार करना था और उन सब की बारी लगाई थी कि सप्ताह में साप्ताहिक व्याख्यान देने पड़ेंगे और सबको एक एक सप्ताह में एक बार मंच पर आकर के व्याख्यान देना होगा। लेकिन सुबोध सुबोधानंद जी महाराज तो बालकवत थे और उनको हिम्मत नहीं हो रही थी मंच पर जाने की, तो वो अपने आप को छुपा रहे थे। लेकिन स्वामी विवेकानंद जी अपने आदेश में अडिग थे और उन्होंने सुबोध महाराज को आगे आने के लिए कहा। जैसे वे मंच पर आ जाते हैं तो देखते हैं कि धरती कांप जाती है और आसपास में जो तालाब था उसका पानी किनारों से हिलोरे ले रहा है और शंख ध्वनियाँ बज रही है।
तभी सबको लगा ये क्या हो रहा है, इतनी आवाज़ें क्यों आ रही है, उथल पुथल क्यों हो रही है। तो सभी को लग गया कि ये तो भूकंप आ गया। और जैसे भूकंप आया सब लोग भाग गए और अफरा तफरी हो गई, सब मंच से भाग गए, सब सभा से भाग गए। इस प्रकार से वे अपना व्याख्यान देने से बच गए, लेकिन तब भी नहीं बचे। उसके बाद स्वामी विवेकानंद ने उन्हें हंसी मजाक करते हुए कहा कि सुबोधानंद जी महाराज का व्याख्यान तो इतना प्रभावशाली था कि जैसे ही वे मंच पर गए धरती भी कांपने लगी। तो सब लोग को लगा कि ये धरती कांपी भूकंप के कारण, लेकिन उनको एक हास्यप्रद घटना के बारे में बताया गया कि एक तरफ से उन, उनसे विनोदपूर्वक कहा गया कि आप तो इतने प्रभावशाली व्याख्यान दे सकते जिससे धरती भी कांप जाए। स्वामी विवेकानंद जब गंभीर होते थे, नाराज होते थे, तो कोई भी उनके पास जाने का साहस नहीं करते थे। लेकिन सुबोधानंद जी महाराज सरल प्रवृत्ति के थे। यही एक ऐसे गुरु भाई थे जो निसंकोच उनके पास जाते थे और स्वामी विवेकानंद भी इनके साथ में अपने आप को सहज अवस्था में शांत अनुभव करते थे। इसी संदर्भ में एक घटना होती है, वह उनसे बड़ा स्नेह करते हैं और स्वामी विवेकानंद उनसे कहते हैं, सुबोध खोखा, मैं तुम्हें वर दूंगा, वरदान दूंगा, मांगो क्या वरदान चाहिए तुम्हें। तो सुबोधानंद जी क्या वरदान मांगेंगे? तो उनका वरदान था कि सुबह की एक समय की जो मेरी चाय वो कभी भी बंद नहीं होनी चाहिए। ये उनको जैसे बच्चों को अपने खिलौनों से, चॉकलेट से आकर्षण होता है, उनका एक बच्चे की तरह चाय से आकर्षण था। ये कोई बहुत बड़ी विलासिता नहीं थी और वे चाय को एक बहुत बड़ी रामबाण औषधि मानते थे। तो श्री स्वामी विवेकानंद कहते हैं तथास्तु, और अंतिम जीवन के अंतिम क्षणों तक वो चाय बंद नहीं हुई, उन्होंने अंतिम दिनों तक वो चाय पी। इस प्रकार स्वामी विवेकानंद ने 1901 में एक ट्रस्ट डीड बनाया और उसमें 11 गुरु भाइयों को ट्रस्टी यानी न्यासी नियुक्त किया। तो उनमें से स्वामी सुबोधानंद जी महाराज भी उस ट्रस्टी डीड के एक सदस्य थे और इस प्रकार से वे रामकृष्ण मिशन में, Ramakrishna Math और मिशन में सेवा कार्य में उद्यत हुए। अब अगला पड़ाव आता है कि उनकी मानसिकता क्या थी, उनकी सोच क्या थी कार्य के बारे में, संघ के बारे में। वो कहते थे कि कार्य करते हुए कभी भी कार्य करने में ढिलाई मत करो। अगर काम करने के लिए कोई संगी साथी मिल जाए तो अच्छा है, नहीं मिले तो अकेले भिड़ जाओ। और दूसरा था कि सत्कर्मों को करते हुए कभी पीछे मत हटना, उसमें अनेक विघ्न बाधाएं आएंगी।
लेकिन उनका एक और बात, एक और कहना था कि कभी भी व्यक्ति को दूसरे पर निर्भर नहीं रहना चाहिए, आत्मनिर्भर होना चाहिए, अपने पैरों पर खड़े होकर के काम करना चाहिए, वही सर्वोत्तम है। उनका कहना था कि अगर आपके मन के अनुसार आपका साथ देने वाला मिले तो अच्छा है, नहीं मिले तो अपने आप ही संघर्ष करते रहना चाहिए। जिनके मन में संशय होता है, जो संशय युक्त होते हैं, डाउटफुल होते हैं, वो जीवन में अपने कार्य को अच्छी तरह से कभी नहीं कर सकते। इसलिए वो, उन्होंने ये सिर्फ कहा नहीं, उन्होंने इसे अपने जीवन में अंगीकार किया, अपने व्यवहारिक जीवन में भी लाया। वो कैसे? सतत कार्य करते रहना और सत्कार्यों में उन्होंने अपने आप को लगाया। जब भी वे किसी दुखी व्यक्ति को देखते थे, पीड़ितों को देखते थे, तो उनके मन में दूसरों के प्रति सेवा का भाव जाग जाता था और सेवा करने के लिए तत्पर हो जाते थे और वे क्रियाशील हो जाते थे, सक्रिय हो जाते थे। ऐसी घटना 1908 और 9 की है। उड़ीसा के चिल्का ताल अंचल में अकाल पड़ गया और तब उन्होंने वहाँ जाकर के, उस अकालग्रस्त क्षेत्र में जाकर के, वहाँ पर अकालग्रस्त, अकाल से पीड़ित लोगों की प्राणपण से, बड़े ही परिश्रम से सेवा की। और इतना ही नहीं, जब वापस लौट रहे थे तो उड़ीसा के एक स्थान का नाम है कोठार, वहाँ से एक गरीब, एक निर्धन बालक को लाया और कलकत्ता में आकर ला करके उनकी उसकी शिक्षा की व्यवस्था की, उसकी पढ़ाई लिखाई करवाई। और हमेशा वो दूसरों की सहायता के लिए तत्पर रहते थे। कोई रोगी हो तो उनकी शैया के पास जाकर के उनके रोग को ठीक करने में लगे रहते थे। एक बार एक विद्यार्थी को चेचक हो गया। अब सभी लोग जो उसके आसपास थे लोग उसको छोड़ करके चले गए, क्योंकि उन्हें डर लग रहा था, भय लग रहा था कि वो चेचक उनको ना हो हो जाए। परंतु खोखा महाराज, सुबोध महाराज वहाँ पर उनके पास डटे रहे उनकी सेवा में और उस विद्यार्थी को रोग मुक्त कर दिया। बेलूर मठ में आकर के भी बेलूर के गांव के आसपास में एक निर्धन परिवार को भूखमरी से बचाया, उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था की और आसपास के लोग के लिए जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनके लिए भिक्षा मांग करके पैसा और अन्न इकट्ठा करके उनकी सेवा किया करते थे, वे पीछे नहीं हटा करते थे। तो ये सत्कर्म से वो कभी पीछे नहीं हटे, उसमें चाहे कोई भी विघ्न आई आया हो, कोई भी बाधा आया, आई हो, वो कभी भी पीछे नहीं हटे। इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक सरल निष्कपट और अभिमान रहित बालक किस प्रकार से अपने जीवन में श्री रामकृष्ण के ऊपर निर्भर होकर के आध्यात्मिक जीवन का संचालन कर रहे हैं और उसका पालन कर रहे हैं। अब सतत कार्य करते हुए जब वे भारत या भारत तब पूर्व बंगाल था जो अभी बांग्लादेश है, वहाँ भी उन्होंने अनेक कार्य किए। मठ के किसी भी कार्य में वे भागीदारी रहते थे। जब वे मठ में रहते थे तो उद्यान में और खेतों में काम करते थे और मठ के प्रति उनकी आत्मीयता थी। जैसे हम सब घरों, अपने घर में जब रहते हैं और आपके घर में रात भर लाइट जली हो तो घर के बड़े सदस्य आकर के कहते हैं, अरे लाइट को बंद करो, वेस्ट हो रही है, व्यर्थ में जा रहा है, खर्चा हो रहा है बिजली का। तो आपको बिजली का खर्चा इसलिए एक तो महसूस हो रहा है कि उससे आपका बिल आएगा, एक दूसरा होता है कि बिजली भी खर्च हो रही है, दूसरों के लिए उपलब्ध नहीं है। एक, एक आपकी आत्मीयता कि जो चीज़ हमें संचित करके रखनी है दूसरों के काम आई आए, वो आत्मीयता थी। उसी प्रकार मठ के प्रति भी उनकी आत्मीयता थी। मठ में उन्हें देखा जाता था कभी छुरी लेकर के, एक रस्सी लेकर के जा रहे हैं। किसी ने पूछा कहाँ जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि ब्रह्मानंद जी महाराज ने जो यहाँ पौधे लगाए उनकी कलमें बनाने जा रहा हूँ कि अगर पेड़ पौधे मर भी गए तो उनकी कलमें हमारे पास रहेंगी और हम उनको दोबारा से लगा सकते हैं। और इसके लिए वो अपने हाथों से कलम बनाते थे और वृक्ष पर भी चढ़ जाते थे। उनकी आयु उस समय कितनी थी? साठ वर्ष। तो साठ वर्ष की आयु में भी वे सक्रिय थे, क्रियाशील थे, आत्मीयता का परिचय दिया, सभी कार्यों में भाग लेते थे। इतना ही नहीं, चाहे बालक हो, चाहे वृद्ध हो, चाहे युवक हो, सबके साथ मेल जोल रखते थे। उन, उनको देख करके सबको लगता था तो बालक है, मैच्योर नहीं है, ऐसा लगता होगा, लेकिन उनकी आध्यात्मिकता की गहराई को कोई पहचान नहीं पाता था। लेकिन कुछ लोग उनके पास जाते थे मन की शांति प्राप्त करने के लिए, और उनके वार्तालाप से ही वे लोग उनकी आध्यात्मिक शक्ति से परिचित हो जाते थे और आध्यात्मिक आलोक उनका अभिव्यक्त हो जाता था जब वो वार्तालाप करते थे। इस प्रकार वार्तालाप करते करते जो आगंतुक थे, जो उनके पास जाते थे, वो शांति को प्राप्त करते थे। श्री रामकृष्ण देव ने एक बार उनको उपदेश दिया था। तो श्री रामकृष्ण देव ने उनसे उन्होंने प्रश्न किया था कि मैं बहुत सारे लोगों से प्रश्न किए हैं, बहुत सारे लोग मुझसे भी पूछते हैं, किताबें भी पढ़ी है कि क्या ईश्वर दर्शन होता है। तो श्री रामकृष्ण देव ने उनसे कहा था कि जिस प्रकार एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बात करता है, उसी प्रकार ईश्वर भी दर्शन देने पर बातें करते हैं, लेकिन उनके दर्शन के लिए उनसे प्रार्थना करनी पड़ती है, जोर से प्रार्थना करनी पड़ती है। जिस प्रकार एक बच्चा अपनी किसी वस्तु के लिए अपनी माँ से रो रो कर प्रार्थना करता है और माँ उसको वो वस्तु दे देती है, उसी प्रकार।
भगवान से भी प्रार्थना करने पर वे वे वस्तु उन्हें दे देते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि सुबोध महाराज के अंदर जो आध्यात्मिकता का जो परिसंचरण हुआ है, वो श्री रामकृष्ण देव ने अपने उपदेशों से उनमें, उनके जीवन को आध्यात्मिकता में गठित किया। आगे हम देखते हैं कि वे अपना कार्य किसी से नहीं कराते थे, दूसरों पर निर्भर रहने की उनकी प्रवृत्ति नहीं थी। एक बार वो कपड़ा अपना वस्त्र धोने के लिए जा रहे थे और पहले से साबुन लगाकर जा रहे थे। कभी देखते हैं कि वहाँ पर उस घाट में पहले से ही कोई महाराज कपड़े धो रहे हैं और देखा कि उन्होंने भी साबुन लगाया हुआ कपड़ों में। उनके मन में आया कि अगर मैं अपने कपड़े धो लूँ तो इसके कपड़े पर लगा साबुन व्यर्थ चला जाएगा। इसलिए उन्होंने वहाँ पर बैठे महाराज से कहा कि तुम मेरे कपड़े धो लोगे? तो महाराज ने कहा कि मैं धो लूँगा, आप रख दीजिए। पर सुबोधानंद जी महाराज उनसे कहते हैं कि मैं इसलिए ये कपड़े यहाँ पर रख रहा हूँ कि अगर मैं कपड़े धोने चला जाऊँगा, घाट में उतर जाऊँगा तो तुम्हारे कपड़ों पर लगा साबुन व्यर्थ चला जाऊँगा, चला जाएगा। और अगर तुमने मेरे कपड़े धो दिए तो तुम इसमें गेरुआ रंग लगाओगे और मैं दूसरों से सेवा लेना पसंद नहीं करता हूँ। तो वे किसी पर भी निर्भर नहीं रहते थे, अपना कार्य स्वयं करते थे। यह उनकी प्रवृत्ति थी, अपने कार्य में सतत रहते थे। उनका जीवन बड़ा नियमित था, बड़ा सुव्यवस्थित था। बेलूर मठ से उन्हें बड़ा प्रेम था, क्योंकि श्री रामकृष्ण देव ने उन्हें कहा था कि स्वामी विवेकानंद साक्षात शिव है। तो जब वो बेलूर मठ में रहते थे तो कहते थे, यहाँ बस दाल भात मिल जाए उतना ही काफ़ी और मुझे कुछ नहीं चाहिए। फिर रोज़ सुबह स्वामी जी, स्वामी विवेकानंद जी का जो समाधि स्थल है वहाँ पर बिल्व वृक्ष पास में उनके दर्शन के लिए रोज़ जाते थे और फिर वही उक्ति कहते थे कि ठाकुर ने कहा है, स्वामी विवेकानंद तो साक्षात शिव है। और एक बार उन्होंने देखा कि दोपहर के समय श्री रामकृष्ण देव को भोग देने की जो घंटी है उसमें देरी हो गई। उन्होंने कोठारी से पूछा कि तुमने इतनी देरी क्यों की? तो कोठारी ने कहा कि आज ठाकुर को विशेष भोग लगाना है। तब सुबोध महाराज ने कहा कि श्री रामकृष्ण देव राक्षसी वेला यानी बारह बजे के बाद राक्षसी वेला उसे कहते हैं, उसमें अर्पित किया हुआ भोजन स्वीकार नहीं करते, पसंद नहीं करते हैं। इसलिए बारह बजे से पहले, राक्षसी वेला से पहले जो कुछ भी बना हो उसे ही भोग के रूप में लगा देना और बाकी विशेष भोग बाद में भी बना सकते हो, लेकिन ठाकुर को, श्री रामकृष्ण देव को राक्षसी वेला यानी बारह बजे से पहले ही भोग लगाना होगा।
इस नियमित और सुव्यवस्थित जीवन से वे दूसरों को भी सीख देते थे। जब कोई भी नवागत साधु ब्रह्मचारी मठ में आता था, उनके साथ मिलजुल करके रहते थे। एक बार एक ब्रह्मचारी को मठ से दंड दिया गया और कहा गया कि बाहर से ही तुम्हें भिक्षा लेनी होगी। अब वो जब बाहर भिक्षा मांगने गए तो भिक्षा बहुत कम मिली और उनको भूख लगी थी। अब भटकते भटकते फिर वे वापस द्वार पर आए मठ के, तो सुबोधानंद जी महाराज ने उनको देखा और प्रवेश द्वार से प्रबंधक जो मठ के चलाने वाले जो संचालक थे उनसे प्रार्थना की, क्षमा याचना की उस ब्रह्मचारी के लिए कि इसको मठ में मान लो, और फिर उनकी क्षमा याचना से उन्हें प्रवेश मिला। तो वे सबका साथ देते थे, सतत प्रयास करते थे, सत कार्यों, कार्यों में लगे रहते थे, संघर्ष से पीछे नहीं हटते थे। और बहुत बालकवत स्वभाव था उनका। नाव में जाने से डरते थे, गंगा पार करनी है तो नाव में नहीं बैठेंगे, कहीं डूब ना जाए, इसलिए क्या करते थे, बेलूर मठ से सालकिया एक जगह है पाँच किलोमीटर, वहाँ तक पैदल जाते थे। नाव में नहीं जाएंगे, पैदल जाएंगे, और वहाँ से फिर ट्राम लेकर के कलकत्ता जाते थे, जब तक वा, वापिस भी वैसे ही लौटते थे। तो बड़ा ही सरल व्यवहार उनका था, स्पृहा रहित थे, किसी चीज़ की लालसा नहीं थी। उनका परिवार धनाढ्य परिवार था, धन संपत्ति से संपूर्ण परिवार था। तो उनके परिवार वालों ने उनके हिस्से का उनको देना चाहा भाग, उनकी संपत्ति, उनके हिस्से की जो संपत्ति थी उन्हें देनी चाहिए कि ये आप, आपकी संपत्ति है, आपकी, आपका ये भाग है, आप इसे ले लीजिए। तो उन्होंने स्पृहा रहित होकर के कहा कि मैं तो सर्वत्यागी सन्यासी हूँ और मुझे पैसों से कुछ नहीं लेना है, इसको साधु या गरीबों और दीनों, दीन लोगों की सेवा में लगा दो। और इसी स्पृहा रहित के साथ साथ उनके अंदर ईश्वर निर्भरता भी थी। जब हम देखते हैं कि श्रीधर स्वामी थे एक, जिन्होंने भगवत गीता और भागवत पर टीका लिखी है, उनके जीवन की घटना हमेशा वो याद करते थे। ये जो श्रीधर स्वामी थे, इनकी पत्नी का देहांत हो गया और उनकी पत्नी ने एक कन्या को जन्म दिया। कन्या को जन्म देने के बाद उनकी पत्नी का देहांत हो गया और पत्नी के वियोग से उनके अंदर वैराग्य आ गया, संसार को छोड़ने की इच्छा हो गई श्रीधर स्वामी को। लेकिन मन में चिंता हो गई, अगर मैं संसार छोड़ दूंगा तो ये जो बच्ची है, ये जो कन्या है, इसको पालेगा कौन, इसका लालन पालन कौन करेगा। उस चिंता के कारण फिर वो जो वैराग्य की जो प्रबलता थी वो स्थगित हो गई और उस कन्या का वो लालन पालन करने लगे। इस प्रकार से वो बहुत दिन हो गए, बहुत वर्ष हो गए और सोचने लगे कि ये तो दिन ब दिन अनेक समस्याएं आ रही है और ये जो वैराग्य की जो प्रबलता है वो तो क्षीण होती जा रही है और ये समस्याएं तो कम ही नहीं हो रही है, कब मैं वैराग्य प्राप्त करूँगा। तभी वहाँ पर उन्हें एक दृश्य दिखाई देता है वास्तव में कि एक छिपकली का अंडा गिरता है और उससे छिपकली का बच्चा निकलता है और थोड़ी देर में एक कीड़ा आकर के उस छिपकली के बच्चे को खा जाता है। तब उनके दिमाग में एक बात आती है, वो सोचने लगते हैं कि ये जो सृष्टि की उत्पत्ति हुई है, ये जो पूरा विश्व ब्रह्मांड जिसकी उत्पत्ति जिसने की है, यह बड़ी ही सुनियोजित योजना है, वेल प्लान्ड है ये। और ईश्वर ने किसी भी जीव के जन्म से पहले उसके जीवन के लिए अच्छी व्यवस्था कर रखी है, उसके जीवन को जीने के लिए पहले से ही व्यवस्था कर रखी, कर रखी है। इस घटना को जब वो स्मरण करते हैं तो उनके अंदर फिर वैराग्य का नव जागरण हो जाता है और वो फिर से संसार को छोड़ देते हैं। इस प्रकार का वैराग्य भाव उनके अंदर उदित होता है और इस तरह से स्वामी सुबोधानंद जी इस कहानी को बार-बार बताते हैं। जिस प्रकार उनका बालकवत स्वभाव था, ये आप उनकी मधुरता, व्यवहार में स्पष्टता और अभिमान रहित व्यक्तित्व, इसका हम परिचय उनके आने वाले दृष्टांतों में देख पाते हैं कि एक बार जब उनकी आयु होने लग जाती है तो महापुरुष महाराज रामकृष्ण संघ के परमाध्यक्ष थे, उनके बगल वाले कमरे में रहते थे। तो वहाँ रहते थे, इतने संवेदनशील थे, सेंसिटिव थे कि भाई उनके चलने की आवाज़ भी उनके कक्ष तक ना जाए, तो ऐसे पाँव रखते थे बच्चे की तरह। और एक बार महापुरुष महाराज बीमार हो गए। जब वे बीमार हुए तो चिकित्सक आया उनके रोग को ठीक करने के लिए, और महापुरुष महाराज ने चिकित्सक को पूछा, अन्य लोग भी वहाँ पर थे, कि अरे उस लड़के को देखा, वो बहुत लापरवाह है, देखभाल नहीं करता है, उसको बुखार हो गया है, अरे उसको सही सही चिकित्सा करो, उसकी सही सही चिकित्सा करो और अच्छे से पथ्य करो उसका। तो सभी लोग अचंभित हो जाते हैं, कौन सा लड़का यहाँ मठ में रहता है, ये कौन सा लड़का है। तो महापुरुष महाराज कहते हैं अरे वो है ना खोखा, कमरे में पड़ा हुआ है। और खोखा की आयु कितनी थी उस समय? अड़सठ वर्ष। तो उस अड़सठ वर्ष के वृद्ध को वो बच्चा कहते थे इतना। और उन्होंने भी ये बात सुन ली, और जब चिकित्सक उनके पास गया तो वो बालक की तरह बोले कि जैसे महापुरुष महाराज ने कहा है वही ठीक है, उसी के दिशा दिशा निर्देश अनुसार जो आप पथ्य करेंगे मैं उसी को ही स्वीकार करूंगा, अपनी ओर से कुछ नहीं, उस उम्र में भी।
तो एक जो निर्भरता थी, एक बालक बालक बालकवत जो स्वभाव था उनका, वो यहाँ से परिलक्षित होता है। अब उनको जब प्रौढ़ आयु हो गई है उनकी, प्रौढ़ अवस्था में भी वो खुद को खोखा बोलते थे और उसी तरह व्यवहार करते थे। अब उनको मंत्र दीक्षा देने के लिए कहा जाता था, तुम मंत्र दीक्षा दो, तो नहीं देते थे, <clears throat> मना करते थे, सबको भगा देते थे, जाओ ब्रह्मानंद जी महाराज के पास जाओ, माँ शारदा के पास जाओ। कोई जाता, अरे आप हम हमको दीक्षा दो, बोलते मैं तो खोखा हूँ, मैं तो मूर्ख हूँ, मैं कुछ नहीं जानता हूँ, बच्चा हूँ मैं, ऐसा कह करके। और अगर कोई ज़बरदस्ती उनसे करता, बहुत याचना करता, तो वहाँ से भाग जाते थे। फिर महापुरुष महाराज ने उनसे कहा कि अरे पूर्व बंगाल के लोग, पूर्व बंगाल आज का जो बांग्लादेश है उसको पूर्व बंगाल था उस समय, पूर्व बंगाल के लोग ठाकुर का नाम लेने के लिए बहुत लालायित है, तुम जा करके सबको दीक्षा दे दो, ठाकुर का नाम दे दो, किसी को वंचित मत करना। अब मठ का आदेश है, परम अध्यक्ष का आदेश है, तो वे पूर्व बंगाल में दीक्षा देने गए और वहाँ सबको दीक्षा दी। जब वापस आते हैं तो पता चला उन्होंने एक छोटे से बच्चे को भी दीक्षा दी है। तो महापुरुष महाराज ने कहा कि अरे छोटे से बच्चों को कैसे तुमने दीक्षा दी, वो कैसे मंत्र का स्मरण मनन करेगा? आपने कहा था इसलिए मैंने दे दी, और आपने यही कहा था किसी को वंचित मत करना, और सबको उन्होंने फिर दीक्षा दी वहाँ पर। तो इस तरह से उनका बालकवत स्वभाव था। कोई कहते थे कि महाराज हमको तो गायत्री जप करना नहीं आता है, हमको न्यास करना नहीं आता है, और हमको तो त्रिसंध्या करनी नहीं आती है, आप हमको सिखा दो। तो कहते थे अरे मैं खोखा हूँ, खोखा, मुझे कुछ नहीं आता, मैं मूर्ख हूँ, मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ। जो मुझे ठाकुर ने दिया और जो मैंने पाया, जो मैंने जाना और जिससे मुझे आनंद हुआ, वही मैंने तुमको दिया है। बस जो मैंने दिया उसका जब ध्यान करो और मन को निग्रह करते जाओ, इतना करो बस। तो सरल भाव से वो बोल देते थे, बड़े ही सरल भाव से, अभिमान रहित होकर के कहते थे। इतने बड़े महापुरुष, शक्तिधर महापुरुष होते हुए भी वह बालक की तरह, वृद्ध की तरह और युवकों की तरह व्यवहार करते थे, उनके साथ मिलजुल करके रहते थे, लेकिन किसी को भी उनकी आध्यात्मिकता का पता नहीं चलता था, उसकी था नहीं लग पाती थी, उसकी गहनता पता नहीं लग पाती थी। तो यहीं पर नहीं रुके वो, जब वो दीक्षा देते थे उसके बाद का जो जीवन है, उसके बाद का जीवन उन्होंने ठाकुर के उपदेश का प्रचार प्रसार करने में बिताया और विभिन्न स्थानों में जाकर के प्रचार प्रसार करते थे। जो भक्त लोग थे उनको धर्म पथ पर लाने के लिए उन्होंने प्रयास किया। विभिन्न स्थानों में गए, रांची में गए, ढाका में गए, पूर्व बंगाल में सब जगह वो गए थे। इन सब जगह पर जाकर के उन्होंने खूब ठाकुर के नाम का प्रचार प्रसार किया।
इस प्रकार हम देखते हैं कि जब उनका श्री रामकृष्ण देव के साथ संपर्क हुआ, तब का व्यवहार भी निसंकोच होकर के बालक की तरह श्री रामकृष्ण देव से प्रश्न करते थे। को जब स्वामी विवेकानंद के पास है, स्वामी विवेकानंद भी उनकी सरलता से, उनकी निष्कपटता से, उनकी अभिमान रहित निरहंकारिता से इतने प्रभावित होते थे कि वे भी जब क्रोधित होते थे, नाराज होते तो उन सहज अवस्था में आ जाते थे। और जब वो जन कल्याण में जाते थे, लोगों की सेवा करते थे, तो उनका हृदय दुखी दुखी और पीड़ितों को देख करके सक्रिय हो जाता था। कैसे सक्रिय हो जाता था? सदैव सेवा के लिए तत्पर रहते थे। कोई गरीब दिखा, निर्धन दिखा तो भिक्षा भी मांग लेते थे, पैसे भी मांग लेते थे उसके इलाज के लिए। ये भी हम उनके जीवन में देखते हैं। और नियमित जीवन, सुव्यवस्थित जीवन जीने की उनकी जो परिकल्पना थी, मठ में खेतों में काम करना हो, चाहे बागान में काम करना हो, चाहे ठाकुर के लिए चंपा का पुष्प तोड़ करके लाना हो, वो पीछे नहीं हटते थे। हर कार्य में आगे रहते थे, सत्कार्य से कभी पीछे हटे ही नहीं। धीरे धीरे से उनका जैसे जैसे ये कार्य बढ़ता गया, उनका स्वास्थ्य भी बिगड़ता गया। और ये स्वास्थ्य इतना बिगड़ गया कि कभी उनको बुखार आ जाता और बहुत दुर्बल हो, हो जाते। और फिर बाद में एक बार एक ऐसी अवस्था थी जब वे महिला भक्तों से बात नहीं करते थे। तो स्वामी विवेकानंद ने आकर के उनको कहा कि ये तो जगदम्बा की मूर्ति है, इनसे माँ और कन्या की तरह मिलना, और ये लोग आपसे शांति प्राप्त करने के लिए आती हैं, अगर इनको तुम मार्गदर्शन नहीं करोगे तो किसके पास जाएंगी। तब से लेकर के वे सभी मातृशक्ति को माई शब्द से संबोधित करते थे। अपने पत्र में वो जब भी किसी महिला शिष्य को लिखते तो माई शब्द का प्रयोग करते थे। और इस प्रकार से फिर उनकी जो श्रद्धा है वो और भी बढ़ गई। तो हम देखते हैं कि किस प्रकार से उनका जो मन है, वो जो बालक सरलता जो थी वो हृदय स्पर्शी थी और वो सबको आकर्षित करती थी, सबके चित्त को आकर्षित करती थी। सब लोग अगर आप इनका फोटो भी देखें तो इनके फोटो पे देखने से ही पता चलता है कि मंद मुस्कान है, मधुरता है, एक सरलता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि उनके जीवन में जो बालकवत सरलता थी, निष्कपटता और अभिमान रहित थे वे, सेवा कार्य में सदैव तत्पर रहते थे, दुखियों को देख करके हमेशा सत्कर्मों में अग्रसर रहते थे, नियमित जीवन और सुव्यवस्थित जीवन सबके साथ मिलजुल करके रहते थे।
ये सब उनके जीवन में परिलक्षित होता है। और इन सब का जो आधार था वो भगवान श्री रामकृष्ण देव थे, क्योंकि उनके संपर्क में आकर के ही वे अपने जीवन को गठित कर पाए, अपने जीवन में आध्यात्मिकता की प्रेरणा पाई, अपने जीवन में व्यवहारिक और आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त किया। परवर्ती काल में जब हम देखते हैं उनका जीवन प्रौढ़ अवस्था जैसे जैसे बढ़ती जाती हैं, उनका स्वास्थ्य बिगड़ता जाता है और 1931 में उन्हें क्षय रोग हो जाता है, ट्यूबरक्लोसिस। उनके गले से रक्त बहता है और जामताड़ा में उनको ले जाया गया। जामताड़ा झारखंड में है, बंगाल के सीमा पर है, और वहाँ पर उन्हें ठाकुर के दर्शन हुए थे। तब उन्होंने, उनके मन में विचार आ गया था और उन्होंने कहा था कि अब मैं ज़्यादा दिन इस धरती पर नहीं टिकूंगा। लेकिन महापुरुष महाराज ने उनसे कहा था कि मैं श्री रामकृष्ण देव से आपके लिए प्रार्थना करूंगा, आपका जीवन दीर्घ हो जाएगा। लेकिन उसी दिन उनको स्वप्न आता है और स्वप्न में देखते हैं स्वामी ब्रह्मानंद जी महाराज, राखाल महाराज, स्वामी प्रेमानंद जी महाराज और योगीन महाराज, ये सब उनको स्वप्न में दिखते हैं। और इन सबको देखने के बाद में वो खोजते हैं स्वामी विवेकानंद को, स्वप्न में खोज रहे स्वामी, उन सबसे पूछते हैं स्वामी विवेकानंद कहाँ हैं, स्वामी जी कहाँ हैं, स्वामी जी कहाँ हैं। वो सब कहते हैं वो चले गए यहाँ से, वो बहुत दूर चले गए हैं, वो ईश्वरीय, ईश्वर में लीन हो गए हैं, ऐसा कहते हुए उनसे बोलते रहे वो कहाँ चले गए, नहीं मुझे उनके पास जाना है। इस प्रकार कहते कहते वो कहते हैं स्वप्न में मैं इस प्रकार कहते कहते वहाँ से चला जाता हूँ और तभी उनकी नींद खुल जाती है। और उसके बाद उन्हें जो आनंद मिलता है उस अलौकिक दृश्य का, वो उसे जो उन्होंने अनुभव किया उसे अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं। तब वो कहते हैं संसार में जितने भी सुख है वे सारे सुख तो राख की ढेर के समान हैं, इसलिए इन संसारिक सुखों के लिए मेरे मन में कोई भी आकर्षण नहीं है। जितना भी दुख और कष्ट इस पृथ्वी पर ही है, दूसरी जगह नहीं है। और कहते हैं इन दुख, इस दुख से वो पीड़ित नहीं होते, क्योंकि उनके पास क्या है, श्री रामकृष्ण नाम, श्री रामकृष्ण के नाम का स्मरण करते हुए वे सारी पीड़ा को भूल जाते हैं। इस प्रकार धीरे धीरे जब उनका क्षय रोग बढ़ता जाता है तो 2 दिसंबर 1932 को वे महासमाधि में लीन हो जाते हैं। उनके चेहरे पर कोई भी चिंता का लक्षण नहीं दिखाई देता और ना ही वे किसी चीज़ से अशांत दिखाई देते थे, अस्थिर दिखाई देते थे, बल्कि उनकी आभा से सभी को शांति, उनके मुख की आभा से सभी को शांति मिलती थी। इस प्रकार हम देखते हैं कि बालकवत सरल, निष्कपट, अभिमान रहित सुबोधानंद जी महाराज हम सब के लिए यही संदेश देते हैं कि हम सबको सतत अपने सत्य कार्यों में लगे रहना चाहिए, किसी भी कार्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, किसी भी कार्य में ढिलाई नहीं देनी चाहिए और इसमें अनेक बाधाएं आएँ तो भी हमें पीछे नहीं हटना है और हमेशा अपने पैरों पर खड़े होकर कार्य करते रहना है। यही जीवन का सर्वोत्तम सूत्र है। इस प्रकार से हम उनके जीवन से यही प्रेरणा पाते हैं। और उन्होंने जैसा कहा कि श्री रामकृष्ण देव ने उनसे कहा था कि जो यहाँ का है वो वहाँ का भी है। यहाँ का अर्थ है श्री रामकृष्ण देव अपने को कह रहे हैं, श्री रामकृष्ण देव का अर्थ है ईश्वर को कह रहे हैं। जो ईश्वर का है वो सबका है और जो यहाँ है वो सब जगह है, और जो ईश्वर यहाँ पर है वही ईश्वर सब जीवों में है। इसलिए हमें सबके साथ मिलजुल कर रहना चाहिए, सबके साथ अपना व्यवहार, अपना आचरण अच्छा रखना चाहिए और दूसरों की हमेशा सेवा करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। यही हम उनके जीवन की विभिन्न घटनाओं में देखते हैं। तो हम सभी सुबोधानंद जी महाराज की जीवनी से अवश्य ही प्रेरित होंगे और उनके जीवन के घटनाओं और दृष्टांतों से अवश्य ही हमारे मन को भी शांति मिलेगी, हमारे अंतरतम में उनकी प्रेरणा प्रवेश करे और हमारे अंदर भी आध्यात्मिकता का संचार हो, यही हम उनसे प्रार्थना करते हैं। ॐ शांति शांति शांति। हरिः ॐ तत्सत्। श्रीरामकृष्णार्पणमस्तु।